दोस्तों, इस वीडियो में मैथ का एक short trick सीखेंगे, जिस ट्रिक की सहायता से कैलकुलेशन में काफ़ी हद तक आसानी होगी। दोस्तों, ट्रिक क्या है? किसी भी दो अंकों की संख्या का 11 के साथ मल्टीप्लाई करने का सबसे आसान ट्रिक है। एकदम ध्यान से समझिएगा और सीखिएगा। देखिए दोस्तों, 32 में दो अंक है तो तीन को यहाँ लिख देंगे और दो को यहाँ लिख देंगे, तीन को इस साइड और दो को इस साइड लिख देंगे। कोष्टक के अंदर दोस्तों इसी तीन और दो को आपस में जोड़ देंगे तो तीन प्लस दो हो गया। ठीक है दोस्तों, सबसे पहले आप क्या करेंगे, तीन को इस साइड लिखेंगे, दो को इस साइड में लिखेंगे। दोस्तों इसी तीन और इसी दो को आपस में जोड़ देंगे कोष्टक में करके। ठीक है दोस्तों, इसको सॉल्व कर लेंगे। यहाँ से तीन हो गया, तीन में दो को जोड़ेंगे तो पाँच आ जाएगा, दो को वैसे का वैसा लिख देंगे। यानी दोस्तों बत्तीस में ग्यारह का गुणा करने पर तीन सौ बावन आ जाएगा। आप चेक भी कर सकते हैं, यही दोस्तों करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला एग्जाम्पल देखते हैं। अगला एग्जाम्पल है दोस्तों तिरालीस में ग्यारह का गुणा करना है, एकदम आसानी से गुणा करेंगे। देखिए दोस्तों, चार को इस तरफ लिखेंगे और तीन को इस तरफ लिखेंगे। ठीक है दोस्तों, कोष्टक के अंदर इसी चार और तीन को आपस में जोड़ देंगे तो चार प्लस तीन हो गया। ठीक है, इसको सॉल्व कर लेंगे। देखिए यहाँ चार है तो चार लिख देंगे, चार में तीन को जोड़ेंगे तो सात आ जाएगा, तीन को वैसे का वैसा लिख देंगे। सबसे पहले चार को इस तरफ लिखेंगे, तीन को इस तरफ लिखेंगे, कोष्टक के अंदर इसी चार और तीन को आपस में जोड़ देंगे तो दोस्तों यहाँ से चार हो जाएगा, चार में तीन को जोड़ेंगे तो सात हो जाएगा, तीन को वैसे का वैसा लिख देंगे। यानी दोस्तों तिरालीस में ग्यारह का गुणा करने पर चार सौ तिहत्तर आएगा, यही राइट होगा। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। पैंसठ में ग्यारह का गुणा करना है, आसानी से आप गुणा करेंगे। छः को यहाँ लिखेंगे इस तरफ, पाँच को लिखेंगे दोस्तों इस तरफ, इसी छः और पाँच को कोष्टक में लिख करके जोड़ देंगे तो छः हो गया प्लस पाँच हो गया। ठीक है दोस्तों, देखिए यहाँ से क्या हो जाएगा, छः हो जाएगा, छः में पाँच को जोड़ेंगे तो ग्यारह आ जाएगा कोष्टक के अंदर और यहाँ से पाँच हो गया। हमेशा ध्यान रखिएगा दोस्तों, कोष्टक के अंदर केवल एक अंक आएगा, अगर दो अंक आ रहा है तो दूसरे वाले अंक को इस तरफ वाले अंक के साथ जोड़कर लिख देंगे। तो दोस्तों यहाँ से छः हो जाएगा, छः में एक को जोड़ देंगे और इस एक को कोष्टक के अंदर कर देंगे और पाँच को लिख देंगे। ठीक है दोस्तों, तो छः में एक को जोड़ेंगे सात हो जाएगा, एक को वैसे का वैसा लिख देंगे, इस पाँच को यहाँ लिख देंगे। ठीक है दोस्तों, यानी यही करेक्ट आंसर हो जाएगा सात सौ पंद्रह, यही ठीक है, यही राइट आंसर हो जाएगा। चलिए कुछ और एग्जाम्पल देखते हैं।
अगला एग्जाम्पल है दोस्तों 79 में 11 का गुणा करना है, आसानी से गुणा करेंगे। इस सात को इस तरफ लिखेंगे और इस नौ को इस तरफ लिखेंगे। कोष्टक में इसी सात और नौ को आपस में जोड़ देंगे तो सात प्लस नौ हो गया। ठीक है दोस्तों, इसको सॉल्व कर लेंगे। यहाँ से सात हो गया, सात और नौ सोलह हो जाएगा कोष्टक के अंदर। ठीक है, और यहाँ से नौ हो गया। हमेशा ध्यान रखिएगा दोस्तों, कोष्टक के अंदर केवल एक अंक आना चाहिए। अगर दो अंक आ रहा है तो दूसरे वाले अंक को इस वाले अंक में जोड़ देंगे। ठीक है, तो सात हो गया प्लस इस वाले अंक को इसमें जोड़ देंगे तो सात प्लस एक कोष्टक के अंदर छः बच गया और यहाँ से नौ हो गया। ठीक है दोस्तों, तो सात में एक को जोड़ेंगे तो आठ हो जाएगा, छः को वैसे का वैसा लिख देंगे, नौ को भी वैसे का वैसा लिख देंगे। यानी दोस्तों eight six nine seventy nine गुणे ग्यारह का राइट आंसर होगा। ठीक है दोस्तों, आशा करते हैं आप एकदम आसानी से समझ गए होंगे। चलिए कुछ और एग्जाम्पल देखते हैं। दोस्तों 85 में 11 का मल्टीप्लाई करना है, आसानी से मल्टीप्लाई करेंगे। 8 को इस तरफ लिखेंगे, 5 को इस तरफ लिखेंगे। कोष्टक के अंदर दोस्तों इसी 8 और 5 को आपस में जोड़ देंगे तो 8 प्लस फाइव हो गया। ठीक है दोस्तों, यहाँ से क्या हो जाएगा, 8 हो गया, आठ में पाँच को जोड़ेंगे तो तेरह हो जाएगा कोष्टक के अंदर और यहाँ पाँच हो गया। हमेशा ध्यान रखेंगे कोष्टक के अंदर केवल एक अंक आना चाहिए, अगर दो अंक आ रहा है तो दूसरे वाले अंक को इस तरफ वाले अंक के साथ जोड़ देंगे। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ से आठ हो गया प्लस इस वाले अंक को इस वाले अंक के साथ जोड़ देंगे, कोष्टक के अंदर इस तीन को लिख देंगे और यहाँ पाँच हो गया। ठीक है दोस्तों, प्रैक्टिस करेंगे एकदम आसानी से सॉल्व कर लेंगे। तो आठ में एक को जोड़ेंगे तो नौ हो जाएगा, तीन को वैसे का वैसा लिख देंगे, पाँच को वैसे का वैसा लिख देंगे। यानी दोस्तों 935 आएगा राइट आंसर पचासी में ग्यारह का गुणा करने पर। उम्मीद करते हैं दोस्तों आप एकदम आसानी से समझ गए होंगे। ठीक है दोस्तों, अगर आपको ट्रिक अच्छी लगी हो तो ज़रूर बताइएगा, कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर प्रेस करिएगा। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।